Hello friends, miniature vehicle India YouTube channel में आपका स्वागत है। तो आज हम इस वीडियो में गरीब रथ कोच बनाएंगे। तो देखिए, उसके लिए मैंने यहाँ पर उसका जो डायग्राम है बना लिया है, पेपर पर उसका सारा मेजरमेंट मैं बना लिया हूँ। उसके बाद देखिए, ये जो इस तरह का पतला Cardboard आता है उसी के ऊपर से हम उसको बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, हमारा जो मॉडल है उसको ज़्यादा अच्छे से हम शेप दे पाएंगे। तो उसका जो डायग्राम है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, उससे आप डाउनलोड करके उसका सारा जो नाप है ले सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, ये हमने जो लिया है डायग्राम को, उसको अब हम कट करेंगे। तो कट करके उसका स्टेंसिल निकालेंगे, जिससे कि हमारा जो कट करने के लिए उसका बॉडी को यहाँ पर हमें आसानी होगा। देखिए, जिस तरह से मैं यहाँ पर इस पेपर को कट कर रहा हूँ विंडो और डोर को, उसी तरह से आप भी कर लीजिए। करने के बाद देखिए, उसका जो स्टेंसिल है बनकर तैयार हो चुका है। बनकर तैयार होने के बाद हम इसको, हम जो पहले पतला Cardboard लिए थे उसी के ऊपर इसको रखकर सारा जो आउटलाइन है खींच लेंगे। देखिए, पेंसिल से उसको सारा आउटलाइन यहाँ पर खींच लेंगे तो हमारा जो एक्यूरेट मेजरमेंट है उसके ऊपर छप जाएगा। तो देखिए, इस तरह से मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। उसके बाद देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर ऊपर का मेजरमेंट ले लिया है। उसके बाद यहाँ पर 5.5 सेंटीमीटर छोड़कर एक लाइन खींचा हूँ। लाइन खींचने के बाद देखिए, इस लाइन के दूसरे तरफ भी उसको रखकर इस तरह से मैंने आउटलाइन ले लिया है। उसके बाद हमें ये जो Cardboard है उसमें से डायरेक्ट हमें ये जो लाइन हमने किया था उससे विंडोज और डोर को फाइनली हमें काट कर निकाल लेना है। दे-, देखिए किस तरह से मैं यहाँ पर सीधा सीधा करके ये जो थर्मोकोल कटर आता है उसी से कट करके निकाल रहा हूँ। तो हमें सारे जो यहाँ पर हमें बॉक्सेस बनाए हैं उसी में से यह इसको काट के निकाल लेंगे। निकालने के बाद हमारा जो बॉडी है ट्रेन का, वो एक तरफ बॉडी है जो कोच का बनकर एक तरफ का आ जाएगा। तो देखिए, इस तरह से उसको आप कट कर लीजिए जिस तरह से मैं वीडियो में दिखा रहा हूँ। मैं थोड़ा इस वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड में बना रहा हूँ ताकि आपका समय बचे। तो इस तरह से काटने के बाद आप इसको नाखून से प्रेस कर लेंगे तो ये निकल जाएगा। निकालने के बाद दोस्तों देखिए, यहाँ पर उसको हमें फोल्ड करना है। तो फोल्ड करने के लिए इस तरह से उसको फोल्ड कर लीजिए, इस तरह से, जिस तरह से मैंने यहाँ पर किया है। फोल्ड करने के बाद इसका जो फ्लोर है, फ्लोर को थोड़ा सा हमें मोटा बनाना है, इसीलिए मैं यहाँ पर Cardboard और उसके ऊपर एक और पतला Cardboard लगा रहा हूँ जो येलो कलर का है। हमारा जो गरीब रथ का इंटीरियर रहता है वो येलो कलर का रहता है, इसीलिए मैं इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ। और यहाँ पर थोड़ा सा स्ट्रेंथ देने के लिए भी हमें यहाँ पर एक Cardboard का पीस लगाना चाहिए। तो दोस्तों मैं Cardboard से ही बना रहा हूँ। हर लोग हर कोई कमेंट करता है कि आप Cardboard से train क्यों नहीं बनाते, एल्यूमिनियम से बनाते हैं, हमें बनाने में मुश्किल होती है, इसीलिए मैं यहाँ पर Cardboard का इस्तेमाल कर रहा हूँ। मुझे लगता है कि आप इसको देखकर बना सकते हैं। ये बहुत ही आसान तरीका है और इसमें बन, दिख, देखने में भी ये बहुत ही अच्छा लगता है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो विंडोज हमने काटे थे उसको हमें यहाँ पर एक रोड के मदद से इस तरह से घिसेंगे, जिससे कि हमारा जो राउंडेड शेप है विंडोज का वो निकल कर आएगा। देखिए जो कॉर्नर है उसका वो राउंड निकलेगा। उसके बाद मैंने यहाँ पर आगे और पीछे वाला जो गैंगवे होता है और पीछे वाला जो हमारा वाल होता है उसको भी काट लिया है। काटने के बाद उसको लगा देंगे। लगाने के बाद हमें स्प्रे पेंट यहाँ पर ग्रीन कलर कर देना है। बॉडी के चारों ओर यहाँ पर ग्रीन कलर पेंट कर देंगे अच्छे से। देखिए ये किस तरह से हो रहा है। आप चाहें तो यहाँ पर एशियन पेंट भी कर सकते हैं ब्रश से। मेरे पास यहाँ पर स्प्रे पेंट था इसीलिए मैं इसको कर रहा हूँ। इससे थोड़ा ज्यादा फिनिशिंग अच्छा आता है। इसी तरह से आप भी कीजिएगा। एक्रेलिक पेंट यहाँ पर आप यूज मत कीजिएगा, नहीं तो इसका जो टेक्सचर है अच्छा नहीं आता है। उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने ये जो एक पॉलीथीन लिया है उसको हमें कट करके निकालना है। ये हमें क्या करना है, उसका जो विंडो है, विंडो के ऊपर जो ग्लास हम बनाएंगे यहाँ पर उसको चिपकाएंगे। सबसे आसान तरीका है, ये हर कोई इसको कर सकता है और ये मिल भी जाता है आसान से। इसको आप इस तरह से चिपका लीजिए। उसके बाद हमें उसका जो इंटीरियर का काम करना है, तो यहाँ पर देखिए मैंने उसका जो कंपार्टमेंट रहता है उसी के हिसाब से मैंने यहाँ पर Cardboard को काट कर लाइन से चिपका लिया हूँ। उसके बाद उसका जो सीट है बना रहा हूँ थर्मोकोल के मदद से। इस तरह से उसको चिपका लीजिए जिस तरह से मैं यहाँ पर कर रहा हूँ, या फिर आप अपने से भी कुछ क्रिएटिविटी कर सकते हैं और सुंदर बनाने के लिए। तो यहाँ पर इस तरह से मैं लाइन से चिपका लेता हूँ। उसके बाद उसका जो स्लीपर है उसको भी हमें बनाना है। ऊपर वाला स्लीपर बनाएंगे। उससे पहले देखिए यहाँ पर जो उसका कॉर्नर है, जो एजेस हैं उसके, यहाँ पर उसको भी लेमिनेशन करना है। तो इस तरह से Cardboard के स्ट्रिप्स कट करके इसके ऊपर चिपका लीजिए तो ये बन जाएगा। तो यहाँ पर देखिए मैं उसका जो स्लीपर से दोनों तरफ का उसको चिपका रहा हूँ, तो इसको भी सुपर ग्लू के मदद से अच्छे से चिपका दीजिए। तो ये भी हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। तो देखिए दोस्तों कितना अच्छा लग रहा है ये। मैंने यहाँ पर सीट को एक ब्राउन कलर के पेपर से कवर किया है, जिससे कि अच्छा ये दिख रहा है सीट का कलर। उसको अब हम उसके बॉडी के अंदर चिपका देते हैं। तो यह हमारा एक साइड का जो कंपार्टमेंट है स्लीपिंग का यहाँ पर स्लीपर सीट का जो कंपार्टमेंट है बनकर तैयार हो चुका है। अब दूसरे साइड को भी इसी तरह से बनाकर चिपकाएंगे। तो दूसरे साइड यहाँ पर सिंगल स्लीपर रहता है, तो इसी तरह से हमें उसको भी बनाकर चिपका देते हैं। तो देखिए दोस्तों ये किस तरह से दिख रहा है चिपकाने के बाद। उसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर मैंने येलो कलर यूज किया हूँ, ये एशियन पेंट है, उसको मैं यहाँ पर उसका जो लाइन है येलो की पट्टी जो लगती है, जो बीट लगा रहता है ट्रेन में garib rath express में, उसी तरह से यहाँ पर उसको सीधा लाइन में पेंट करते हुए आगे ले रहा हूँ। पतला ब्रश का यूज कीजिएगा, नहीं तो ये फेड हो सकता है, क्योंकि ये पेपर है, इसीलिए ये प्रॉब्लम थोड़ा सा यहाँ पर आ रहा है। तो देखिए उसका गैंगवे भी मैं बना चुका हूँ पेपर से, और उसका जो पीछे वाला भाग है वो भी बना चुका हूँ। तो यहाँ पर लाइट भी लगा लिया हूँ। तो ये हमारा बॉडी का जो काम है कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद हमें उसका जो बोगी है वो बनाएंगे। बोगी के लिए मैं यहाँ पर इलेक्ट्रिकल केसिंग का प्लास्टिक यूज कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पर उसके ऊपर एक टुकड़ा मैं चिपका लिया हूँ और दो होल यहाँ पर बना लिया हूँ। उसके बाद और एक इलेक्ट्रिकल केसिंग का टुकड़ा लेंगे और उसके स्ट्रिप्स निकालेंगे हमें लाइन खींचकर। देखिए लाइन खींचने के बाद इस तरह से हमें उसको काट कर निकाल लेंगे। काटने के बाद यहाँ पर दोस्तों देखिए उसको ये जो हम हमने दो फ्रेम बनाए थे उसके ऊपर हमें इसको चिपकाना है। तो हमारा जो बोगी का फ्रेम है इस तरह से बनेगा। उसके ऊपर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो भी बना चुका हूँ, आप चाहे तो मेरे चैनल में जाकर उसको सर्च करके देख सकते हैं। ये यहाँ पर मैं थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड में दिखा रहा हूँ क्योंकि वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा अगर मैं उसका पूरा प्रोसेस यहाँ पर दिखाऊं तो। ये देखिए ये व्हील भी मैं यूज कर रहा हूँ, ये भी मैं एक वीडियो बनाया हूँ उसके ऊपर, आप उसको भी देख सकते हैं। बहुत ही अच्छी तरीके से वहां पर मैं उसको समझाया हूँ। तो हमारा जो ये बोगी है बनकर तैयार है, बस यहाँ पर थोड़ा सा डिटेलिंग्स बाकी है। तो यहाँ पर मैंने स्प्रिंग भी लोड कर लिए हैं। देखिए स्प्रिंग यहाँ यहाँ पर लगे हैं व्हील सेट में। तो ये हमारा जो बोगी है इस तरह से बन चुका है। उसके बाद उसको हमें ब्लैक कलर में पेंट करना है। पेंट यहाँ पर मैंने वही एशियन पेंट ही यूज किया है, ये हमारा अच्छा कलर रहता है। इस इसी पेंट को यहाँ पर इसको इस्तेमाल करके इसको पूरा का पूरा ब्लैक कलर में पेंट कर देंगे। तो हमारा जो बोगी का काम है वो भी यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। ये बनाने में बहुत ही टाइम लगता है दोस्तों, पर ये वीडियो में देखने से लगता है कि बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है, पर बहुत टाइम लगता है। अगर मैं उसका पूरा वीडियो छोड़ता तो ये तीन घंटे के करीब होता, इसलिए आप मेरे मेहनत को एक लाइक तो कर दीजिएगा। तो देखिए हमारा जो कोच है बनकर तैयार हो चुका है। ये बिल्कुल देखिए मैं बहुत सारा इसमें डिटेलिंग्स और करना भी बाकी है। आप मुझे कमेंट में बताएं कि क्या और करने से ये अच्छा लगेगा और आपके दिमाग में और क्या आइडिया है मुझे आप कमेंट में बता सकते हैं। तो देखिए हमारा कोच बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है और यहाँ पर मैंने एक ब्लिंकर लाइट भी लगाया है और अंदर की तरफ यहाँ पर मैंने उसका जो एलईडी लाइट भी लगाया है, तो अंदर की तरफ भी लाइट जल रहा है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है मुझे बताइए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए। मिलते हैं इसी तरह के एक वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।